नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC maker के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान की सीरीज का पार्ट 99 है, जो कि आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर एक, दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्न, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? तो आप बताएंगे दोस्तों जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका यानी सेल होती है। ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। यह सभी सजीवों की मूलभूत इकाई होती है। दोस्तों सभी सजीव जो होते हैं वह कोशिका से बने होते हैं। जिस प्रकार एक भवन को बनाने के लिए ईंट संरचनात्मक इकाई का काम करता है, ठीक उसी प्रकार किसी भी सजीव के शरीर का निर्माण जो होता है कोशिकाओं से होता है। दोस्तों रॉबर्ट हुक ने सर्वप्रथम 1665 में, कब दोस्तों? 1665 में रॉबर्ट हुक ने कोशिका का पता लगाया था। दोस्तों 1831 में, कब दोस्तों? 1831 ईस्वी में कोशिका में केंद्रक का पता लगाया था रॉबर्ट ब्राउन ने। प्रश्न नंबर दो, दोस्तों यह प्रश्न RAILWAY NTPC 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों प्रश्न है हमारा, ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? तो आप बताएंगे दोस्तों ऑक्टोपस के खून का रंग ब्लू यानी नीला होता है। इसका ऑप्शन भी राइट हो जाएगा। दोस्तों ऑक्टोपस यह मोलस्का संघ से, किस दोस्तों? यह मोलस्का संघ से संबंधित होता है। दोस्तों यह मोलस्का संघ का समुद्री प्राणी है। यह रात्रिचर जीव होता है। दोस्तों इस आठ पैर वाले जीव का जो खून का रंग होता है वह ब्लू यानी नीला होता है। दोस्तों प्रश्न उठता है कि इसके ब्लड का रंग नीला क्यों होता है? दोस्तों ऑक्टोपस के खून का रंग नीला इसलिए होता है क्योंकि इसके खून में तांबे की मात्रा अधिक होती है, दैट्स वाई इसके ब्लड का रंग नीला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन। दोस्तों प्रश्न नंबर तीन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्कृष्ट धातु यानी नोबल मेटल है? तो आप बताएंगे दोस्तों सिल्वर यानी चांदी, यह एक उत्कृष्ट धातु होती है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों रसायन विज्ञान में उत्कृष्ट धातु यानी नोबल मेटल वे धातुएं होती हैं जिनका आर्द्र वायु के संपर्क में रहने के बावजूद भी क्षरण या ऑक्सीकरण बहुत कम मात्रा में होता है। दोस्तों इसका एग्जाम्पल होता है स्वर्ण, प्लेटिनम, रेडियम इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, लाइट पेन क्या है? तो दोस्तों आप बताएंगे लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस होता है। क्या होता है? यह एक इनपुट डिवाइस होता है। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पाँच, पृथ्वी का जल चक्र यानी वाटर साइकिल किसके द्वारा संचालित होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे पृथ्वी का वाटर साइकिल जो होता है वह सन यानी सूर्य के द्वारा संचालित होता है। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों महासागर से वाष्पीकरण द्वारा जल वाष्प के रूप में जल वायुमंडल में ऊपर उठता है, जहां पर जल वाष्प के कंडेंसेशन से क्लाउड यानी बादल बनता है तथा वर्षा होती है। नदियों के माध्यम से पुनः जल जो होता है महासागर में मिल जाता है। दोस्तों इस प्रकार से एक वाटर साइकिल बनता है जो कि सूर्य इसमें मुख्य भूमिका निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः। दोस्तों यह प्रश्न RAILWAY NTPC 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों प्रश्न है हमारा, सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा सबसे बड़ा स्तनपायी ब्लू व्हेल होता है। इसका ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों आप सभी के लिए होमवर्क है, आप सभी को बताना है कि सबसे छोटा स्तनपायी कौन सा होता है। इसका जवाब आप सभी कमेंट सेक्शन में बताना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात। दोस्तों प्रश्न नंबर सात है हमारा, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? तो आप बताएंगे दोस्तों सूर्य की ऊर्जा परमाणु संलयन यानी न्यूक्लियर फिशन से उत्पन्न होती है। ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों सूर्य में एक ग्राम हाइड्रोजन से लगभग छः लाख बीस हजार मिलियन जूल ऊर्जा उत्पन्न होती है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ, मोनोजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे मोनोजाइट रेत में थोरियम खनिज मौजूद होता है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर नौ, डायोड को एक डैश के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों आप बताएंगे डायोड को एक रेक्टिफायर के रूप में प्रयोग किया जाता है। दोस्तों डायोड एक खास तरह का इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट होता है जिसके दो इलेक्ट्रोड होते हैं जिसे एनोड और कैथोड कहा जाता है। दोस्तों डायोड बहुत ही simplest two terminal unilateral semiconductor device होता है। दोस्तों इसमें जो करंट जो होता है वह एनोड से कैथोड की ओर फ्लो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, एक ब्लोटिंग पेपर स्याही कैसे सोखता है? तो दोस्तों एक ब्लोटिंग पेपर स्याही को कैपिलरी द्वारा सोखता है, यानी ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, किस रंग की तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ सबसे कम होती है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से बैंगनी यानी वॉयलेट कलर की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। अगर दोस्तों बात करें कि किस रंग की तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ सबसे अधिक होती है तो इसका सही जवाब हो जाएगा रेड कलर की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, गर्म हवा के गुब्बारों में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो दोस्तों गर्म हवा के गुब्बारे यानी हॉट एयर बैलून्स में प्रोपेन गैस इस्तेमाल की जाती है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, हमारा ब्रह्मांड कितना वर्ष पुराना है? तो दोस्तों हमारा ब्रह्मांड लगभग तेरह दशमलव आठ बिलियन वर्ष पुराना है। कितना दोस्तों? लगभग तेरह दशमलव आठ बिलियन वर्ष पुराना है। इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चौदह, हिमीकरण यानी फ्रीजिंग तापमान पर पानी के पाइप फट जाते हैं, ऐसा किस कारण होता है? तो दोस्तों हिमीकरण यानी फ्रीजिंग तापमान पर पानी के पाइप एक्सपेंशन से फट जाते हैं, यानी फैलाव से फट जाते हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। दोस्तों सर्दियों में या कम तापमान होने पर पानी जो होता है अपना आकार बदल लेता है और पानी जो होता है वो द्रव यानी लिक्विड से सीधा ठोस यानी बर्फ़ में परिवर्तित होने लगता है। दोस्तों बर्फ़ में बदलने से पानी का आयतन जो होता है बढ़ जाता है। पानी बर्फ़ में बदलता है तब यह पाइप के भीतरी सतह पर अत्यधिक दबाव डालता है, जिस कारण से पाइप फट जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर को संक्रमित करने वाला वायरस नहीं है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से नॉर्टन यह कंप्यूटर को संक्रमित करने वाला वायरस नहीं है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर सोलह, दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आती है, वीडियो को लाइक करा करें, चैनल को सब्सक्राइब करा करें। प्रश्न नंबर सोलह, किस युग के दौरान डायनासोर फले फूले थे? तो दोस्तों मेसोजोइक ईरा के दौरान डायनासोर फले फूले थे, यानी ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं डायनासोर शब्द के बारे में। दोस्तों डायनासोर जो शब्द है यह यूनानी भाषा का शब्द है। दोस्तों इसका अर्थ होता है छिपकली। क्या होता है? यह यूनानी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है छिपकली। दोस्तों डायनासोर जो थे आज से लगभग तेईस करोड़ वर्ष पहले, कब दोस्तों? आज से लगभग तेईस करोड़ वर्ष पहले थे। दोस्तों यह सरीसृप यानी रेप्टाइल वर्ग से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, मनुष्य में ताप नियमन यानी थर्मोरेगुलेशन को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे मनुष्यों में ताप नियमन को हाइपोथैलेमस के द्वारा नियंत्रित किया जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों मानव शरीर में ताप को नियंत्रित करने वाला थर्मोस्टेट हाइपोथैलेमस होता है। दोस्तों यह अधश्चेतक मस्तिष्क का भाग होता है। इसका मुख्य कार्य पीयूष ग्रंथि के माध्यम से तंत्रिका तंत्र को अंतःस्रावी तंत्र के साथ जोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अठारह। प्रश्न नंबर अठारह, दोस्तों यह प्रश्न RAILWAY NTPC 2016 तथा रेलवे GROUP D में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किसके होमोडोंट दांत पाए जाते हैं? तो दोस्तों निम्नलिखित में से फिश यानी मछली के होमोडोंट टीथ पाए जाते हैं। इसका ऑप्शन भी राइट हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं मनुष्य के बारे में। दोस्तों मनुष्य के जो दांत होते हैं वह विषमदंती होते हैं। क्या होते हैं? वह विषमदंती होते हैं। तथा दोस्तों मनुष्य के दांत जो होते हैं वह दो बार निकलते हैं, इसलिए इनको डाइफोडेंट टीथ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 19, किस कवक को एक कवकनाशी के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे ट्राइकोडर्मा हर्जियानम को एक कवकनाशी के तौर पर प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं ट्राइकोडर्मा के बारे में। दोस्तों ट्राइकोडर्मा यह एक आरोग्यकारक मृदा उपयोगी कवक होता है जो कि प्रायः कार्बनिक अवशेषों पर पाया जाता है। दोस्तों ट्राइकोडर्मा जो होते हैं इसकी दो प्रजातियां होती है, पहला ट्राइकोडर्मा हर्जियानम तथा दूसरा जो होता है वो ट्राइकोडर्मा विरिडी होता है। दोस्तों यह जैव कवकनाशी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 20। दोस्तों आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न, हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु मौजूद होती है? तो आप बताएंगे हीमोग्लोबिन में आयरन धातु मौजूद होती है, यानी ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों हीमोग्लोबिन यह आरबीसी में पाया जाता है तथा यह मुख्य रूप से ऑक्सीजन की परिवहन में मुख्य भूमिका निभाता है। हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला लोह यौगिक हीमेरिन होता है। दोस्तों सामान्य व्यक्ति के रक्त में हीमोग्लोबिन जो होता है वह चौदह सत्रह ग्राम प्रति हंड्रेड एम एल होता है। कितना होता है? चौदह सत्रह ग्राम प्रति हंड्रेड एम एल होता है। दोस्तों आज के वीडियो से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आती है, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। दोस्तों इस वीडियो के पीडीएफ आप SSC maker Telegram Channel से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।